थेलो फ्रेंट स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात 2-3 चीजों का एकढम नया और बहुत ज़दा चटपटा नास्ता इस नास्ते को बनाने में बहुत ही कम समय लगता है और मात दो से तीन चीजों में बनकर तयार हो जाता है वो भी ऐसी चीजों से जो आपके घर पे अवेलबल हो तो फ्रेंड बिना किसी देरी के चलिए फटा फट से इस नास्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से सब्सक्राइब कर ले साथ में जो घंट इसके लिए हमने यहां पर तीन मेडियम साइस की प्यास ले लिए और अपनी प्यास को हमने बहुत ही अच्छे से पील करके अच्छे से वाश कर लिया है तो अब अपनी प्यास को हम कट करेंगे तो इसके लिए हम एक चौपिंग बोर्ड ले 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 और इससे अपनी प्या के काटना है तो इस तरह जो आपनी प्यास पर ने के और कहते ह Sami है तो आप हमें एक बोल ले लेंगे और अपनी प्यास को हम उसमें ट्रांसपर कर देंगे तो फ्रेंस यहाँ पर में बोल का इस्तमाल कर रही हूँ आप चाहें तो किसे गहरे बरतिन का भी इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने अपनी सारी प्यास को बोल में ट्रांसपर कर दिया है तो फ्रेंस आप अपनी प्यास में हम डालेंगे तीन से चार बारे कटी हुई हरी मिच तो हरी मिच आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालेगा इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चोथाई चमच के करीब साबू जीरा इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चोटा चमच के करीब लाल काश्मीरी मिर्च यह बिल्कुल भी तीकी नहीं होती, सिर्फ कलर के लिए हम इसमें डालेंगे इसके बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाध अनुसाय नमक तो नमक यहां पर आपको अपने टेस्ट के according डालना है तो यहां पर मैंने एक चोथा चमच के करीब नमक का इस्तमाल किया है इससे जाद हम नमक इसमें नहीं डालेंगे इसके बाद हम इसमें एक बड़ा चमश के करीब डाल देंगे चाट मसाला पाउडर इससे हमारे नाश्ते में काफी अच्छा सा टेस्ट आएगा इसके बाद हम इसमें आधे नीम्बू को अच्छे से निचोड देंगे ताकि हमारी जो प्यास की स्लाइसे से वो अलग-अलग हो जाए तो फ्रेंस आप देख सकते हैं हमने इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है और हमारी प्यास में बहुत ही अच्छे से मसाले कोट हो चुके हैं तो आब इस time पर हम इसमें थोड़ा सा oil डाल देंगे क्यूंकि हमारी प्यास बहुत ज़दा पानी रिलीस करती है तो oil जो है थोड़ा सा balance करेगा ताकि हमारी जो प्यास हो कम पानी रिलीस करें तो इस तरह से oil डालके हम इसे हलके हाथों से अच्छे से mix कर लेंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए rest दे देंगे तो फेंट 2-3 मिनट हो चुके हैं तो आप हम इसमें डाल देंगे 3 चोड़े चंबश के करीब बेसन तो यहाँ पे बेसन हम बाइंडिंग के लिए डाल दे अगर आप बेसन का इस्तिमाल नहीं करना चाते हैं तो आप इसे इसकी भी कर सकते हैं तो फ्रेंस के अलाबह हम इसमें डाल देंगें, चारोच को बिंगें के आध़ एक्टक्री आघ्ण एद्व इसमें डाल हो चपर चाहरेद यहां पर देख सकते हैं कि ये थोड़ी के ड्राइनस को मिक्स कर लिया है इसे हमें पता चाल जाएगे कि हमारी नास्ते में कितनी ज़दा पानी की requirement है तो इस तरह से हम इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे और इसे हम अच्छे से बाइंड कर लेंगे तो इसमें हमें बहुत ज़दा पानी आड़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि प्यास भी हमारी पानी छोड़ेगी तो इस तरह से हम हलके हाथों से अच्छे से बाइंड कर लेंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए डेस पर छोड़ देंगे ताकि हमें पता से सके कि हमाई प्यास कितना पानी रिलेस कर लिए है तो यहाँ पर इसे हम अच्छे से मोड कर रख देंगे तो चलिए फ्रेंड इसे हम रस्दे देते है तो friends हमारा mixture अब तयार हो चुका है तो अब इससे हम फड़ा फड़ अपना नास्ता बनाना स्टार्ट करेंगे तो इसके लिए हम हाथों में हलका से तेल लगाएंगे क्योंकि हमारा जो नास्ते का मिश्रण है वो थोड़ा सा चिपचिपा है तो इस तरह से हम हाथों में तेल लगाकर इससे हलके से गोल गोल बना लेंगे तो इस तरह से हम इसे पहले लड़ू की शेप में बनाएंगे और फिर इस तरह से टाप करते हुए अच्छे से टिक्की की शेप दे देंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने इसी around shape दिया है आप चाहें तो इसी कोई भी shape में बना सकते हैं तो इसी तरह से हम अपने सारे नास्ते को बनाकर ready कर लेंगे अपने नास्ते को फटापट से फ्राई करेंगे तो इसके लिए अमने तयल को अलड़ी करम होने के लिए रग दिया है तो जैसे ही हमारा तेल अच्छे से गरम हो जाएगा हम एक एक करकी अपने सारे नास्ते को इसमें एड़ कर देंगी तो यहाँ पर इसे आपको low to medium फ्रेम पर तकरीबन 2-3 मिनट के लिए अच्छे से कुक होने के लिए पकाना है तो फ्रेंज जैसे ही आपको लगे कि एक साइट से अच्छे से कुक हो गया है तभी आपको इसकी दूसरी साइट को पलटना है तो फ्रेंज दो से तीन मिनट के बाद हम इसकी साइट को अच्छे से पलट देंगे और इसे हम दूसरी साइट भी पलट कर अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकाएंगे तो फ्रेंस यहां पर आपको अपनी गैस की फ्लेम को बहुत ज़दा हाई नहीं करना है अगर आपने इसे हाई फ्लेम पर पकाये तो यह अंदर से कच्छे रह जाएंगे पर गर्म गर्म सर्फ करते हैं फ्रेंस बनकर तयार है हमारी यह अनियन के बहुत अच्छा से क्रिस्पी कटलेट इसे आप चाय के साथ इंज्णटी के साथ arm 50 गथे दौनों के साथ बहुत ही अमेजिंग लगते हैं, तो इसे बनाने में बहुत ही कम समय लगता है, यह बहुत जाधा क्रिस्पी होते हैं, तो आप इसे 1-2 दिन भी खा सकते हैं, तो चलिए फ्रेंज आप इसे एंजुआ कीज़े, और हमें कॉमेंट में ज़रूर बतायेगा और को हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी और अगर रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब झाल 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 को सब्सक्राइब